नमस्कार दोस्तूं, आउसी के चैनल में आपका स्वागत है। आज हम सिंगल कलर का ये खुबसूरत सा डिजाइन बनाएंगे, जिसे आप बच्चों के स्वेटर में, कार्डिगन में, जैकेट में, कोटी में, चैनल स्वेटर में, हाफ में, फुल में, चाहे किसी भी मन्चाहे प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें पांच के मल्टिपल फंदे चाहिए और चार फंदा एक्स्रा। तो चलिए हम डिजाइन बनाते हैं। पहला फंदा सीधा बनेंगे या उतार लेंगे फिर दो फंदा उल्टा। उसके बाद उन अपनी ओर हैं इसे दूसरी ओर करेंगे और एक बार और सलाहे में लपेट लेंगे। फिर तीन फंदे लेंगे एक दो और तीन तीनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे। फिर इस तीसरे फंदे को छोड़ देंगे और दो फंदों में से एक और सीधा फंदा बनाएंगे। अगला दो फंदा उल्टा उन अपनी और है इसे दूसरी तरफ करेंगे और एक बार और सलाए में ऐसे लपेट लेंगे फिर तीन फंदो को हम एक साथ लेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे फिर इन तीन फंदो में से तीसरे फंदे को किनारे करेंगे और दो फंदों से एक और सीधा फंदा बना लेंगे फिर उन अपनी और करेंगे और दो फंदा उल्टा इन ही पांच फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है उन अपनी तरफ है उसे दूसरी तरफ करेंगे एक बार और सलाई में ऐसे लपेटेंगे तीन फंदा लेंगे तीन फंदों में से एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर तीसरे फंदे को किनारे करेंगे और दो फंदों में से एक और सीधा तो ये हमारा तीन फंदा हो गया पहले जाले जाला है फिर तीन फंदों में से एक सीधा फंदा फिर तीसरा फंदा किनारे करके दो फंदों में से एक और सीधा फंदा और अगला दो फंदा उल्टा फिर से देखिए उन अपनी तरफ है उसे दूसरी तरफ करेंगे और एक बार सलाई में लपेट लेंगे फिर तीन फंदा हम लेंगे एक दो और तीन और तीनों को एक साथ लेंगे और बैक साइट से हम एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर तीसरे फंदे को किनारे करेंगे और शुरू के दो फंदों से एक और सीधा फंदा बनाएंगे पिर उन अपनी और करेंगे अगला तो फंदा उल्टा बुन लेंगे उन दूसरी और करेंगे एक बार सलाई में ऐसे लपेटेंगे तीन फंदो को हम एक साथ लेंगे और बैक साइड से हम तीन से एक से तीन की तरफ हम सलाई दा लेंगे हम तीन से एक तरफ न डालके जैसे हम नार्मली सीधा बुनते हैं तो ऐसे बुनते हैं तो हमें ऐसे न बुनके एक से तीन की तरफ सलाई डालना है बैक साइट से और एक सीधा फंदा बना लेना है फिर तीसरे फंदे को किनारे करके और दो फंदों में से एक और सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी योर करेंगे और दो फंदा उल्टा उन दूसरी योर करेंगे एक बार सलाई में लपेटेंगे उसके बाद पहले से तीसरे फंदे की तरफ हम सलाई डालेंगे करेंगे और दो फंदों से एक और सीधा फंदा बना लिया इसके बाद दो फंदा उल्टा और पहला लाइन कंप्लीट हो गया सेकेंड रो और बैक साइट पहला फंदा उल्टा फिर दो फंदा सीधा अब उन दूसरी तरफ है उसे अपनी और करेंगे और एक बार और सलाई में ऐसे लपट लेंगे और अब तीन फंदों को हम लेंगे ऐसे परल एक से तीन की तरफ ऐसे दालेंगे परल वाइज और एक उल्टा फंदा बनाएंगे फिर तीसरे फंदे को हम ऐसे छोड़ देंगे और पहले दूसरे फंदे में से एक और उल्टा फंदा बना लिया तो हमारा ये तीन फंदा हो गया एक ये जाली और ये दो फंदे फिर उन दूसरी ओर करेंगे दो फंदा सीधा उन अपनी ओर करेंगे और एक बर और सलाई में ऐसे लपेट लेंगे जैसे जारी जालते हैं फिर तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बनाएंगे फिर तीसरे फंदे को किनारे करेंगे और शुरू के दो फंदों में से एक और उल्टा फंदा बना लेंगे उन दूसरी ओर करेंगे, दो फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे, एक बार सलाई मैंसे लपेटेंगे, और तीन फंदे हम एक साथ लेंगे, एक उल्टा फंदा बनाएंगे, फिर तीसरे फंदे को किनारे करेंगे, और शुरू के दो फंदों में से एक और उल्टा फंदा ब उन अपनी और करेंगे और एक बर और सलाई में ऐसे लपेटेंगे और तीन फंदों को एक साथ हम लेंगे ऐसे एक उल्टा फंदा बनाएंगे फिर तीसरे फंदे को किनारे करेंगे और शुरू के दो फंदों में से एक और उल्टा फंदा उन दूसरी और करेंगे और दो फंदा सीधा उन अपनी और करेंगे एक बर और सलाहे मैंसे लपेटेंगे तीन फंदो को एक साथ लेंगे एक उल्टा फंदा बनाएंगे फिर तीसरे फंदे को किनारे करेंगे और दो फंदो में से एक और उल्टा फंदा फिर उन दूसरी और करेंगे दो फंदा सीधा उन दूसरी तरफ है उसे अपनी और करेंगे और एक बर और सलाई में ऐसे लपेट लेंगे तीन फंदे हम लेंगे एक साथ तीन फंदे लेंगे एक उल्टा फंदा बनाएंगे फिर तीसरे फंदे को किनारे करेंगे और शुरू के दो फंदों में से एक और उल्टा फंदा है हमारे तीन फंदे वापस हो गए फिर उन दूसरी और करेंगे दू फंदा सीधा और लास्ट फंदा उल्टा देखिए फ्रांट्स डिजाइन डिजाइन त्यार है दो ही लाइन का ये डिजाइन है और इन ही दोनों लाइनों को हमें पूरे स्वेटर में दो रात दे रहना है तो फ्रांट्स डिजाइन आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने स्वेटर में बनाएए इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में शेर कीजिए बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नौटिफिकेशन आपको मिलता रहा है वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाल